हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। तो दोस्तों, आज मैं Busy Software ने जो नई मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करी है उसके बारे में आपके लिए बताऊंगा। तो मैंने उसका पहले वीडियो बनाया था, अभी मैंने उसका सब्सक्रिप्शन ले लिया है, तो उसका क्लियर तरीके से मैं आपके लिए बताऊंगा कि उसमें क्या-क्या चीज़ें आप देख पाओगे। तो फर्स्ट आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर से आपको एक मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। तो दोस्तों, डाउनलोड करने के लिए आप जैसे प्ले स्टोर पे जाओगे, यहाँ से मैंने प्ले स्टोर सर्च किया। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है आपको, यानी बीजी आप जैसे ही लिखोगे, बीजी पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद ये रेड कलर में जो शो हो रहा है, यहाँ से आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है और इस पर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ से मुझे ओपन करना है। ओपन करने के बाद मेरे पास ये लाइसेंस वाला सब्सक्रिप्शन है, तो इस वजह से मेरे पास कंपनी ओपन हो चुकी है और यहाँ से मैं देखना चाहता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें देख सकता हूँ। तो इस तरीके से आपका इंटरफेस नज़र आएगा और यहाँ से मैं अगर इसको लॉग आउट करना चाहता हूँ तो लॉग आउट भी कर सकता हूँ। यहाँ से लॉग आउट का ऑप्शन है। तो पहले तो मैं ये आपके लिए बता देता हूँ कि इसमें जो एक अच्छा जो अपडेट आया है वो क्या आया है कि पहले क्या होता था कि आपको Busy Software से आपका जो डेटा है, जब भी आप डेटा को सिंक करोगे तभी आपके रियल डेटा आएंगे। लेकिन Busy Software ने
तो दोस्तों बीजी एजेंट का जो नया एप्लीकेशन आया है उसके थ्रू आप आपके जो डेटा है उसको ऑटोमेटिक सिंक करा पाओगे।
लेकिन उसमें सबसे बड़ी जो Problem है, क्योंकि अभी जैसे मेरा जो डेटा रिस्टोर किया था, मैंने अपने मोबाइल में डेटा रिस्टोर किया था, तो उस केस में क्या है, जब तक आपका डेटा रिस्टोर नहीं होगा पूरा कंप्लीट तरीके से, जब तक आप मोबाइल एप्लीकेशन का यूज नहीं कर सकते। तो ये भी सबसे बड़ी Problem है। इसके अलावा जैसे सबसे मेन जो सबसे बड़ी Problem है वो क्या है, देखो अगर एक स्टॉक लेजर को चेक करना है तो यहाँ से चेक कर सकते हैं, लेकिन इसका जो मोबाइल एप्लीकेशन का यूज आना है वो कहाँ पे आना है। फर्स्ट है कि आप मार्केट में जाते हो तो आप किसी भी पार्टी का आउटस्टैंडिंग चेक कर सकते हो। अभी जो मोबाइल एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं लोग, वो किस चीज़ का कर रहे हैं, जैसे आपको देखना है किसी भी पार्टी का क्या बैलेंस है, बैलेंस और आउटस्टैंडिंग दोनों में डिफरेंस है। दोनों में डिफरेंस कैसे है, आउटस्टैंडिंग आपका गलत भी हो सकता है लेकिन बैलेंस आपका एक्यूरेट रहेगा। तो आपका जो आउटस्टैंडिंग मेंटेन करने के लिए आपको क्या करना है, मेरा जो यूट्यूब चैनल है Account Sure Solution, उस पर आप विजिट कर सकते हो। उसकी दो से तीन वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है, उसमें क्लियर तरीके से बता रखा है कि आउटस्टैंडिंग को आप कैसे मेंटेन कर सकते हो।
तो यहाँ पे ऑप्शन है कि बिल रिसीवेबल। बिल रिसीवेबल का मतलब होता है आउटस्टैंडिंग, यानी इस पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपकी जितनी भी पार्टीज है उनके सभी के आपके सामने अकाउंट आ जाएंगे। और इसके बाद जैसे मैं किसी भी पार्टी पे अगर क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैंने इस पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसका जो भी पैसा बाकी है वो मेरे सामने शो हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि एक हज़ार रुपये बाकी है टोटल, और इसका जो डेट है अट्ठाईस नौ दो हज़ार बाईस और एक सौ चौरासी दिन हो चुके हैं। और ये इसका अगर जैसे मान लो इसको भेजना चाहते हैं तो ये भी ये अच्छा सिस्टम है कि यहीं से अगर जैसे इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद अगर जैसे इस पर कॉन्टैक्ट, ये जो मोबाइल का जो चिन्ह बना हुआ है इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो इस पार्टी का जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे आपके सामने शो हो जाएगा, जो भी आपने बीजी के अंदर जो डाल रखा है। तो ये सबसे बड़ी फैसिलिटी है कि यहाँ से आप किसी भी क्लाइंट को मार्केट में रहते हुए आप कॉल कर सकते हो। ये मुझे बहुत ही अच्छा सिस्टम लगा। इसके अलावा इसमें दूसरा है कि आप व्हाट्सअप भेज सकते हो। व्हाट्सअप कैसे भेजना है आपको, यहाँ से जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो भी आपका कस्टमर है उसको यहाँ से आप स्टेटमेंट भेज सकते हो, किसका, आउटस्टैंडिंग का। तो यहाँ से आप जैसे इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद ओके करोगे, ओके करने के बाद ये जो लिंक है उस पार्टी को भेज सकते हो जिसको आपको भेजना है। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जैसे आप इसको ओपन करते हो तो यहाँ पे एक पीडीएफ आपके सामने शो होगा, जो कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जैसे आप Busy Software से निकालते हो इसी तरीके से यहाँ पे आउटस्टैंडिंग की लिस्ट यहाँ पे निकल रही है। ठीक है, इसके अलावा अगर किसी का स्टेटमेंट आपको भेजना है तो स्टेटमेंट भी आप भेज सकते हो। स्टेटमेंट भेजने के लिए आपको क्या करना है, इसके अलावा स्टेटमेंट भेजना है तो यहाँ पे एक लेजर का ऑप्शन दे रखा है, अकाउंट लेजर। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो किसी भी पार्टी का अगर लेजर भेजना चाहते हो तो वो यहाँ से आप निकाल सकते हो। जितने भी आपके अकाउंट बने हुए हैं वो सारे अकाउंट यहाँ पे शो हो जाएंगे। इसमें जो प्रॉब्लम वाली बात है वो कहाँ पर है, जैसे यहाँ पे स्टॉक लेजर और स्टॉक स्टेटस का जो ऑप्शन है, स्टॉक स्टेटस के अंदर कंपनी को एक ऑप्शन देना चाहिए, किस चीज़ का, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो पूरा स्टॉक दिखाई देता है, लेकिन यहाँ पे पूरा स्टॉक नहीं देखना चाहते, इसमें वो स्टॉक देखना चाहते हैं जैसे कि कोई ग्रुप वाइज, ग्रुप वाइज मतलब जैसे आपके किसी जो कंपनी होती है उसके अंदर दस हज़ार आइटम है, किसी के अंदर पाँच हज़ार आइटम होते हैं, किसी के अंदर हज़ार आइटम होते हैं। मेरे पास कम आइटम है तो यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन अगर ज़्यादा आइटम होते तो यहाँ पे मैं नहीं देख पाता। अगर देख भी पाता तो इसमें क्या है, जो प्रोसेस में कम से कम भी आपका इसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाता, पंद्रह मिनट या दस मिनट से भी ज़्यादा समय लग सकता है।
तो इसका जो मेन जो रिक्वायरमेंट है, मतलब मोबाइल एप्लीकेशन को लोग क्यों इस्तेमाल करें, तो इसका सबसे बड़ी जो पॉजिटिव पॉइंट है, देखो फर्स्ट आप किसी का भी लेजर कहीं पे भी आप देख सकते हो। और जो बीजी ने जो सिस्टम दिया है ऑटो सिंकिंग का, अगर वो ऑटोमेटिक सिंक होता रहता है तो उस केस में भी आपके बहुत यूजफुल एप्लीकेशन है। जैसे कि आप मार्केट में जाते हो, किसी भी पार्टी का ऑर्डर लेते हो, तो यहीं से आप जो स्टॉक स्टेटस का जो ऑप्शन है, अगर इसमें ग्रुप वाइज का सिस्टम दे दिया जाता है तो पर्टिकुलर जो भी कंपनी का अगर मार्केट करने आप जाते हो तो उस कंडीशन में उस ग्रुप का स्टॉक देखा और उसके बाद ग्रुप देखने के बाद इसमें दो आपको फैसिलिटी मिलेगी। एक तो आपको ये है कि आपका स्टॉक कितना पड़ा हुआ है, दूसरा आपको सारे आइटम का आपको पता नहीं रहता कि आइटम का नाम क्या है या ब्रांड क्या है, तो आप उसमें से देख के बता सकते हो कि आपको इसमें से क्या-क्या चाहिए। तो ये भी आपके लिए बड़ी फैसिलिटी है। इसके अलावा इसमें आप ट्रायल बैलेंस देख सकते हो, इसके अलावा बिल बाय बिल डिटेल्स आप देख ही सकते हो इसके अंदर। इसके अलावा यहाँ पे डे बुक का ऑप्शन है, डे बुक पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो डे बुक आपका जो भी है वो भी आप देख पाओगे। लेकिन इसका जो प्रोसेस है थोड़ा स्लो चलता है अभी, हो सकता है इसमें कुछ प्रोसेसिंग या, या कुछ अपडेट चल रहा हो। तो इसके बाद यहाँ पे एक और भी ऑप्शन मैंने देखा है। तो दोस्तों इसमें अगर आप किसी भी और कंपनी को भी अगर ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे एक दूसरी कंपनी भी ऐड कर रखी है। तो ऐसे आपकी अगर बी डी पी I D और प्लस आपका जो भी सीरियल नंबर पे आपके जितनी भी कंपनीज आपकी चल रही है उन सभी कंपनीज को आप अपने मोबाइल में देख सकते हो। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आप जैसे अपनी मोबाइल एप्लीकेशन को परचेज करोगे, यानी आप सब्सक्रिप्शन ले लोगे, तो आपके पास एक्टिवेशन कोड आएगा, वो फर्स्ट में आपका सीरियल नंबर पे अपडेट होता है। और इसका कॉस्ट है जो ज़्यादा कॉस्ट नहीं है, 1800 प्लस इसका जीएसटी है। एक वन ईयर का ये प्लान है और ये कोई ज़्यादा अमाउंट नहीं है। इससे क्या है, आपका जो बिजनेस है उसको आप मैनेज कर सकते हो, आपकी किस पार्टी की तरफ कितने पैसे बाकी है, या आपके पास क्या-क्या स्टॉक पड़ा हुआ है, या किस पार्टी को कितने पैसे आपको देने हैं। बिल वाइज आउटस्टैंडिंग आप बिजी सॉफ्ट आपकी मोबाइल एप्लीकेशन से आप मैनेज कर पाओगे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे, अ, कमी ऑप्शन यहाँ पे अनेबल कर रखे हैं। और इसके अलावा अगर आप देखना चाहते हो आपके परचेज कितने हुए हैं तो परचेज की आप डिटेल्स देख सकते हो। अगर आप सेल की डिटेल देखना चाहते हो तो सेल्स की डिटेल भी आप देख सकते हो। सारी जो डिटेल्स है वो आपके सामने नज़र आ जाएगी। और यहाँ पे आप फिल्टर भी लगा सकते हो। फिल्टर क्या लगा सकते हो कि यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे तो आप बिल वाइज देख सकते हो, यहाँ पे टाइप देख सकते हो, आइटम वाइज देख सकते हो, मंथली वाइज देख सकते हो। ये बहुत ही अच्छा सिस्टम है कि बहुत से लोगों ने अभी इसको अगर यूज किया होगा तो यहाँ पे जैसे क्लिक करते हो, यहाँ पे डन करते हो तो डन करने के बाद यहाँ पे बिल वाइज आपको पता चल जाएगा। क्या पता चलेगा कि ये यहाँ पे इस पार्टी का इतना बिल बना हुआ है और यहाँ पे जिस जिस पार्टी का जो जो बिल बना हुआ है वो चीज़ें आपके सामने आ जाएगी।
इसके अलावा बिल पेएबल, बिल रिसीवेबल यहाँ से देख सकते हो, आपका पेमेंट आप देख सकते हो। पेमेंट में भी यहाँ से जैसे पार्टी वाइज भी आप देख सकते हो। इस पे जैसे आप क्लिक करोगे तो बिल वाइज देख सकते हो, मंथली वाइज देख सकते हो। यहाँ पे क्लिक किया, मंथली वाइज आपको पता चल रहा है क्या ट्रांजेक्शन है, क्या ट्रांजेक्शन नहीं है। तो दोस्तों यहाँ से इस तरीके से आप Busy Mobile Application का आप इस्तेमाल कर सकते हो और आपकी जो पार्टियाँ हैं उनको आउटस्टैंडिंग आप भेज सकते हो, आपका स्टॉक का लेजर आप चेक कर सकते हो, स्टॉक स्टेटस आप चेक कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हो। और जो Busy Mobile का जो नया सिस्टम आया था ऑटो सिंकिंग का, वो आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। उससे क्या है, आपका डेटा जो सिंक है ऑटोमेटिक होता रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो उस टॉपिक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। Thank you. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। Thank you.